नमस्कार दोस्तों वशीकरण के आजसान तरीके में आपका स्वागत है। आज हम आपको वशीकरण के तिलक के बारे में बताने वाले हैं। जिसके इस्तमाल से आप किसी को भी वश में कर सकते हैं। इसी वशीकरण तिलक की वज़े से आपके सामने आने वाले लोगों को आप अपने इशारों पर नचा सकते हैं। आप इस वश में करने वाला तिलक का इस्तमाल करके अपना काम पूरा कर सकते हैं। और एक खुशाल जीवन व्यतीत कर सकते हैं और काम्याबी पा सकते हैं। दोस्तों, इस वशीकरण तिलक का इस्तमाल कई सालों से किया जा रहा है। इसका इस्तमाल कई जगाहों पर होता है, जैसे कि जॉब, नौकरी, ओफिस और बिजनिस में और अपना मंचाहा प्यार पाने के लिए, परिवार में या किसी को अपने वश में करने के लिए इस तिलक का इस्तमाल किया जाता है। इस तिलक को समोहन तिलक भी कहते हैं। समोहन तिलक के इस्तमाल से आप अगर आपका प्यार आपसे रूट गया है, आपसे दूर हो गया है, तो आप इसको लगाकर अपने प्यार के सामने जाकर उसे वश में कर सकते हैं। इस तिलक का इस्तिमाल अपने सर पर करना चाहिए। यह तिलक किसी अन्य के सर पर नहीं लगाना है। इसलिए आपको वश में करने में तकलीफ भी नहीं होगी और किसी को पता भी नहीं चलेगा। वशीकरण के तरीके में आपको किसी का बुरा नहीं करना चाहिए क्योंकि वशीकरण का गलत इस्तिमाल आप पर ही भारी पड़ सकता है। वशीकरन तिलक कैसे बनाए तो जानते हैं वशीकरन के तिलक के बारे में आप इस वशीकरन तिलक को घर में ही बना सकते हैं इसके लिए हम आपको कुछ तरीके बताएंगे जिसके इस्तमाल से आप वशीकरन तिलक बना सकते हैं तो जानते हैं कैसे बनाते हैं वशीकरंट तिलक और वशीकरंट का इस्तमाल कैसे करते हैं वशीकरंट तिलक को बनाने के लिए आपको थोड़ा सा सिंदूर लेना है थोड़ा सा केसर लेना है और थोड़ा सा शुद्ध गोराचन लेना है इन सबको अच्छे से मिलाकर एक चांदी के डब्बे में रखना है छोटी सी डब्बी भी ले सकते हैं इस तिलक का प्रियोग रोज सुभा करना है यह बात ध्यान में रखनी चाहिए कि तिलक हमेशा माथे के मद्धे ललाट में लगाना चाहिए तिलक लगाते समय इस मंत्र का उचारण आपको करना है